भारत की खिलाफत करने वाले खालिस्तानी आतंकवादी एक एक करके कोई ब्रिटेन में तो कोई कनाडा में तो कोई ऑस्ट्रेलिया में खत्म हो रहा है। कहा जा रहा है कि रहस्यमयी तरीके से कोई अस्पताल में जाता है, वहां पर उसको गोली लग जाती है, कोई गुरुद्वारे के बाहर निकलता है, वहां पर उसको गोली लग जाती है। और पिछले चार महीने के अंदर हमने एक डेटा पढ़ा कि विदेश में रहने वाले उन आतंकवादियों के खिलाफ एक प्रकार की आप कहिए कि शायद कोई कार्रवाई चल रही है। कार्रवाई कौन कर रहा है? तो भारत सरकार कह रही है कि नहीं, हम कुछ नहीं कर रहे। भारत सरकार की सुरक्षा एजेंसी कह रही हम नहीं करवा रहे। लेकिन कनाडा से लेकर के ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन तक में जो खालिस्तानी बैठे हैं वो खालिस्तानी कांप रहे हैं। खालिस्तानी कह रहे हैं कि भारत की जो रॉ है वो मिशन पर है और भारत सरकार की रॉ हम सबको खत्म कर देगी। एक एक करके तमाम प्रकार की चीजें सोशल मीडिया पर भी चल रही हैं। कहा जा रहा है कि अरे खालिस्तानियों संभल जाओ, कयामत आने वाली है, क्योंकि रॉ इस वक्त पर मिशन मोड पर है। अब आपको जब हम एक एक करके कहानी बताएंगे कि कैसे 120 घंटे के अंदर जिस निज्जर को लेकर आज कनाडा से भारत सरकार का रिश्ता एकदम टूटने के कगार पर है, उसकी और ब्रिटेन में आपको याद होगा एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें भारतीय दूतावास पर से भारत का राष्ट्रीय झंडा उतारकर खालिस्तान का झंडा लहरा दिया गया और यह दुस्साहस करने वाला आतंकवादी दोनों के दोनों 120 घंटे के अंदर खत्म कर दिए गए। एक आतंकवादी ब्रिटेन में खत्म किया गया, दूसरा जो निज्जर है वो कनाडा में खत्म किया गया। और इसके बाद चर्चा चली कि मोसाद ही रॉ है और रॉ ही मोसाद है। आगे आपको पूरी कहानी सुनाएंगे कि कैसे भारत के दुश्मन रहस्यमयी तरीके से खत्म हो रहे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पुलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराता है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं भी जाएंगे तो सिर्फ एक तरफ का किराया लगेगा, जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्ले स्टोर पर जाइए, रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब हम वापस आते हैं अपने खबर पर।
सबसे पहले आप एक एक करके जरा कहानी सुनिए कि यह कहानी शुरू कहां से हुई। पिछले चार महीना का वक्त और पिछले चार महीना में हमने पढ़ा तो पता चला कि चाहे ब्रिटेन हो, चाहे कनाडा हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे पाकिस्तान हो और चाहे अमेरिका हो, जो भारत के खिलाफ, भारत की खिलाफत करने वाले आतंकवादी हैं, खालिस्तानी आतंकवादी या कोई और आतंकवादी, वो एक एक करके रहस्यमयी तरीके से खत्म किए जा रहे। उनको लगता था कि हम ब्रिटेन में रहते हैं तो यहां पर हमको कोई छू नहीं सकता, हम भारत के झंडे के साथ, राष्ट्रीय ध्वज के साथ चाहे जो कुछ भी कर ले। लेकिन होता क्या है कि ब्रिटेन के भारतीय दूतावास पर से भारत का तिरंगा उतारा जाता है, उसका अपमान होता है, वहां पर खालिस्तान का झंडा लहराया जाता है और इसका करने वाला मास्टरमाइंड होता है अवतार सिंह खांडा, एक खालिस्तानी जो भारतीय मूल का है, लेकिन अब वो खालिस्तानी है, उसको एक अलग देश चाहिए, वो आतंकवादी था। अब था इसलिए क्योंकि वह राष्ट्रीय ध्वज का अपमान करता है और इसके बाद ब्रिटेन के एक अस्पताल में वो रहस्यमयी तरीके से खत्म कर दिया जाता है। अभी खालिस्तानी आतंकवादियों का हाथ पांव फूलता ही है, तब तक खबर आती है कि कनाडा का एक मोस्ट वांटेड जो निज्जर है, वो निज्जर गुरुद्वारे के बाहर खत्म कर दिया गया। 120 घंटे के अंदर एक कनाडा में आतंकवादी गिरा तो एक आतंकवादी ब्रिटेन में। और इसके बाद कहा गया कि मोसाद ही रॉ है और रॉ ही मोसाद है। अब मोसाद का मतलब समझिए, मोसाद इजराइल की सुरक्षा एजेंसी है, जिसको इस पूरी दुनिया का सबसे खतरनाक सुरक्षा एजेंसी कहा जाता है। कहा जाता है कि अगर इजराइल का दुश्मन इस दुनिया में कहीं छुप जाए, लेकिन मोसाद को खत्म करना है तो वो खत्म करके रहता है। और अब भारत की सुरक्षा एजेंसी रॉ कहा जा रहा है कि उसी एक्शन मोड पर है। अब पिछले कुछ दिनों में क्या हुआ जरा आप समझिए। कहा जाता है कि हरदीप सिंह निज्जर, अवतार सिंह खांडा दोनों 120 घंटे के अंतराल पर खत्म कर दिए गए। खालिस्तानियों का हाथ पांव फूल गया। तो उधर 6 मई को परमजीत सिंह पंजवार जो पाकिस्तान में रहता था, उस परमजीत सिंह पंजवार को खत्म कर दिया गया। इसके बाद रावलपिंडी में बशीर अहमद आतंकवादी, उसको खत्म कर दिया गया। खालिद राजा को कराची में गोली मार दी गई, वह भी आतंकवादी। और इसके बाद चर्चा चलती है कि ये सब कुछ ऐसे ही तो नहीं हो रहा, कोई ना कोई कर रहा। सोशल मीडिया पर इस वक्त पर भारत सरकार की सुरक्षा एजेंसी रॉ को, रॉ के द्वारा कहा जा रहा है कि एक मिशन चलाया जा रहा है जिसमें रहस्यमयी तरीके से भारत के दुश्मनों को खत्म किया जा रहा।
लोग भारत सरकार का पीठ थपथपा रहे, लोग कह रहे कि आतंकवादियों को सबक सिखाने का बिल्कुल सही रास्ता है, क्योंकि अगर कोई देश उसके देश में पल रहे आतंकवादियों को पकड़ता ही नहीं, कार्रवाई करता ही नहीं, तो भारत की सुरक्षा एजेंसी को कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। अब विडंबना देखिए, जो खालिस्तानी कहते हैं कि हम तो अलग देश बना लेंगे भारत से तोड़कर, वो खालिस्तानी अभी कुछ आतंकवादी खत्म किए गए तो उनका हाथ पांव फूल गया, और जहां वो रहते हैं, ब्रिटेन हो, ऑस्ट्रेलिया हो, कनाडा हो, वहां की सरकार से कह रहे हैं कि हमको बचा लीजिए, नहीं तो भारत सरकार की रॉ हमको खत्म कर देगी। और भारत सरकार की रॉ के बारे में कहा जा रहा है कि वो इस वक्त पर मिशन मोड में है। अब आगे देखते रहिए, कनाडा और भारत का रिश्ता जो है वो खात्मे के कगार पर है। भारत सरकार साफ कर चुकी है कि आप जैसा चाहते हैं हम वैसा करेंगे। आपने हमारे डिप्लोमेट को निकलने का आदेश दिया, हमने भी कह दिया कि आपका डिप्लोमेट पांच दिनों के अंदर देश छोड़कर चला जाए, उसको हमने देश निकाला दे दिया। अब आगे देखते रहिए कि और क्या कुछ होता है। जो भी तमाम जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।